हाई फूडीज आप सभी का स्वागत है मेरे साथ टेस्टी रेसिपी बनाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट रेसिपी वीडियो के लिए बैल लाइकन को प्रेस करें वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और कोई सुझाओ और तो कमेंट करना चलिए कुपिन करते हैं तो आज हम बनाएंगी बिल्कुल नए तरह की रेसिपी जो पांच मिनट में यू बन कर तेयार हो जाएगी इसे हम कहते हैं धनिया आलू खाने में बहुत ही टेस्टी होती है इसे हम पूरी पराठा या फिर रोटी के साथ खा सकते हैं या हम चाहे तो इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं धनिया अलू बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए उबले हुए आलू उबले हुए आलू के बाद हमें चाहिए धरी धनिया हरी धनिया को मैंने तोड़े जादा मात्रा मिलिया है और इसे धो कर अच्छे साफ कर लिया है धनिया के के लावा हमें चाहिए प्लेवर के लिए लैसुन हरी मिल्च अद्रक और अजवाइन अगर आप ठंड में बना रहे हैं तो अजवाइन डाले नहीं तो आप जीरा भी डाल सकते हैं तो सबसे पहले हम एक ग्राइंडर जाल लेंगे और उसमें अपनी सारी धन्या डाल लेंगे ध्यान रखेगा धन्या का अमौन जितना जादा होगा आपका धन्या आलू उतना ही टेस्टी बनेगा तो सारी धन्या डालने के बाद इसमें हम फ्लेवर के लेसुन डाल देंगे धन्या अलू में लेसुन डालना बहुत जर्योवी होता है अब हम हारी मिल्च और अद्रक अबुशारक वर्द दालकर पाने की मदब से इसका एक गणाला पेज बना लेंगे तो हम इसे ग्राइल कर लेते हैं जgruppy मैने ज़्याइए ट्यां जीड़ा महीन नहीं पीसा है इसे रावाल्य बिसकर मिलपोर तयार है हम इस बावल में अलद सिलग से निकाल लेंगे इसके बाद हम एक कड़ाई लेंगे नंगी आलू बनाने के लिए मैंने लोहे की कड़ाई का यूज किया है आप चाहे तो अलिमूनियम की कड़ाई या फिर नॉनिस्टिक पैन को भी पैन यूज कर सकते हैं पर लुहे की कढाई में धनी आलु बनाने से इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा तो इसलिए मैंने धनी आलु बनाने से इसका स्वाद दुबना हो जाता है अब जब कि तेल गरम हो चुका है तो इसमें अजमाइन डाल देंगे गरम तिल में अजवाइन डालते हैं जटकने लगेगी तो अब अजवाइन लाल हो चुकी है अजवाइन के लाल होते ही हम इसमें अपना बनाया हुआ हरा धनिया का पेश डाल देंगे देखिये कलर कितना सुंदक दिक रहा है मसाला को डालने बाल हम छटा जट से इसको चला लेंगे धनिया अलू बनाने की खास बास यह है कि हमें इसमें मसाले को ज्यादा भूलना नहीं पड़ता है अब जबकि मेरा मसाला उबल चुका है तो इसमें आप हम आधा चम्मस दमाल मसाला नमक और अमचर पाउडर डाल कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आपके पस दमालू मसाला नहीं तो आप कोई भी नॉर्मा से सब्ड़ी मसाला भी डाल सकते हैं पर अगर दमालू मसाला डालेंगे तो आपका टेस्ट बहुत ही अच्छा होगा तो मसाले को को बढ़ने के बाद में अच्छा से आयों को तोड़ लेंगे ताकि धनी अलू का मसालना अच्छा से अलू का तो शमाइ़ तक ốcकी नजयर हुआ कर या ऐसे ही थाहर और भुर्क टेया है कि प्लेट निकाल लेते हैं आप चाहे तो इसचांए प्रॉरी पराथा या लोटी के साथ सर्व करें या फिर आप इसे चाई के साथ ऐसे ही खा सकते हैं. क्योंकि यह चाय के साथ भी बहुत ही तेस्टी लगती है और चलिए हब आप भी इसे अपने घर पर जरूर बनाईए और अपने घर वालों को खिलाईए तो ये रही हमारी बहुत ही सिंपल पांच मिनट पे बनने वाला धनिया आलो तो दोस्तों आज की हमारी डेस्टी रेसिपी बन के त्यार है ऐसे ही मज़ेदा रेसिपी के लिए हमारे साथ बने रहे थैंक्स फॉर वाचिंग